अंधविश्वासी है बॉलीवुड के ये सुपरस्टार। फ़िल्में हिट कराने के लिए करते हैं अजीबोगरीब टोने टोटके। कोई हीरो देता है कबूतर का बलि तो कोई जाता है टोटका करने मजार पर। आइए आपको बताते हैं। नंबर पाँच पे आते हैं गोविंदा। नाइनटीज के सुपरस्टार रहे गोविंदा को आज पब्लिक भूल चुकी है, मगर गोविंदा के बारे में कहा जाता है कि गोविंदा बाबाओं के चक्कर में पड़ गए थे। फिर बाबाओं के कहने पर फ़िल्म शुरू होने से पहले कबूतर की बलि तक दिलवाते थे, ताकि गोविंदा की फ़िल्म सुपर डुपर हिट रहे। नंबर चार पे आते हैं राकेश रोशन। ऋतिक रोशन के पिता राकेश रोशन के फ़िल्में जब लगातार फ्लॉप होने लगी और राकेश रोशन कंगाली के कगार पे पहुँचने ही वाले थे कि एक बाबा ने कहा कि अपने फ़िल्मों का नाम अंग्रेज़ी के के अक्षर से रखो। फिर राकेश रोशन ने करण अर्जुन, कोयला, कहो ना प्यार है, कोई मिल गया, क्रिश, काबिल जैसी सुपरहिट फ़िल्में बनाई और सभी का नाम अंग्रेज़ी के अक्षर के से रखा। नंबर तीन पे आते हैं अमिताभ बच्चन। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के ज़िंदगी में एक वक्त ऐसा आया कि कर्ज इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि दिवालिया तक हो गए थे। बॉलीवुड में कोई भी उन्हें काम तक नहीं दे रहा था और कर्जा लगातार बढ़ता ही जा रहा था। फिर एक बाबा ने कहा कि नीलम की अंगूठी धारण कीजिए। फिर अमिताभ बच्चन को यश चोपड़ा की सिफारिश से मोहब्बतें फ़िल्म में काम मिला और फिर कौन बनेगा करोड़पति में, जिसके बाद अमिताभ बच्चन का करियर दोबारा चल पड़ा और सारा कर्ज अमिताभ बच्चन ने चुका दिया। अमिताभ बच्चन हमेशा नीलम की अंगूठी पहने रहते हैं। नंबर दो पे आते हैं सलमान खान। सलमान खान ने भी एक इंटरव्यू में बताया था कि उनका ब्लू स्टोन ब्रेसलेट उनके लिए लकी है और वो अपना ब्रेसलेट कभी नहीं उतारते हैं। और नंबर वन पे आते हैं शाहरुख खान। शाहरुख खान के बारे में मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फ़िल्म ज़ीरो फ्लॉप होने के बाद शाहरुख खान को उम्मीद नहीं थी कि उनकी फ़िल्म दोबारा हिट हो सकेगी। फिर किसी बाबा ने शाहरुख खान को हर फ़िल्म रिलीज़ होने से पहले वैष्णो देवी के दरबार में हाजिरी लगाने की सलाह दी। पठान से रिलीज़ से ठीक पहले शाहरुख खान वैष्णो देवी गए और फ़िल्म ब्लॉकबस्टर रही। फिर जवान के रिलीज़ से पहले भी शाहरुख खान वैष्णो देवी गए थे और फिर माँ वैष्णो की कृपा से फ़िल्म हज़ार करोड़ कमाने वाली बॉलीवुड की पहली फ़िल्म बन गई जवान।